Yogi adityanath ने दरअसल एक और बॉम्ब फ्यूज करने की तैयारी की है, वो है आबादी बॉम्ब। दो बच्चे राहत, ज्यादा से आफत। अब तैयारी है उत्तर प्रदेश में अगर दो से ज्यादा बच्चे होंगे तो मुश्किलें बढ़ जाएंगी। Yogi adityanath ने बाकायदा जनसंख्या नीति लागू की है। जल्दी से आपको बताने जा रहे हैं, अगर यूपी में रहते हैं तो आप ध्यान से सुन लीजिए कि अगर दो से ज्यादा बच्चे जिनके भी हैं उनको क्या नहीं मिलेगा। Yogi adityanath ने जनसंख्या नीति लागू कर दी। विश्व जनसंख्या दिवस के मौके पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi adityanath ने सूबे के लिए नई जनसंख्या नीति का मसौदा पेश कर दिया है। उत्तर प्रदेश में जो लोग रहते हैं उनके लिए बड़ी खबर है। उत्तर प्रदेश के राज्य विधि आयोग ने सीएम योगी के आदेश पर इस मसौदे को तैयार किया है, जिसके तहत जिन लोगों को दो से ज्यादा बच्चे होंगे उनको कई तरह की सरकारी सुविधाएं नहीं मिल पाएंगी। बड़ी खबर यह है। साथ ही किसी तरह की सब्सिडी भी नहीं मिलेगी अगर दो से ज्यादा बच्चे होंगे, और ऐसे लोग स्थानीय चुनाव भी नहीं लड़ पाएंगे। मसौदे के मुताबिक दो से ज्यादा बच्चे वाले अभिभावक सतहत्तर तरह की, जी हां सतहत्तर तरह की सरकारी योजनाओं और अनुदानों का लाभ नहीं ले सकेंगे। जिन लोगों के दो से ज्यादा बच्चे होंगे वो सरकारी नौकरी नहीं कर पाएंगे, यानी उन्हें सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी। इसके अलावा जो लोग पहले से सरकारी नौकरी कर रहे हैं, देखिए जरा बड़ी खबर ये, अगर पहले से सरकारी नौकरी कर रहे हैं और बच्चे दो से ज्यादा हैं तो उनके दो से ज्यादा बच्चे हैं उन्हें अब प्रमोशन नहीं दिया जाएगा। तीसरी संतान अगर पैदा करते हैं तो जनप्रतिनिधि का निर्वाचन रद्द करने का भी प्रस्ताव मसौदे में शामिल है। सरकारी कर्मचारियों के लिए प्रमोशन तक रद्द करने से लेकर नौकरी से निकाले जाने तक का प्रस्ताव किया गया है। नई जनसंख्या नीति के मसौदे के मुताबिक आपको बताएं कि उत्तर प्रदेश सरकार के उन कर्मचारियों को प्रमोशन मिलेगा जिनके दो, यानी प्रमोशन किसे मिलेगा, सुविधाएं भी हैं, दो या उससे कम बच्चे होंगे तो सरकारी नौकरी करने वाले ऐसे कर्मचारियों को बाकायदा आवासीय योजनाओं में रियायतें मिलेंगी। घर लेंगे तो आपको बाकायदा रियायत मिलेगी। दो संतानों की नीति अपनाने वाले सरकारी कर्मचारियों को पूरी सेवा के दौरान, जी हां पूरी सेवा के दौरान अतिरिक्त प्रमोशन भी मिल जाएगा। दो बच्चे पैदा करने वाले ऐसे लोग जो सरकारी नौकरी में नहीं है उन्हें भी कई तरह की छूट दी जाएगी। छूट में क्या क्या शुमार है देखिए जरा। अगर आपके दो से ज्यादा बच्चे नहीं हैं तो आपको हाउस टैक्स में छूट मिलेगी, आपको होम लोन में छूट मिलेगी। Yogi adityanath सरकार ने यह बड़ी बड़ा बड़ा एक्शन है योगी का जनसंख्या नीति के जरिए क्या क्या फायदे मिलने वाले हैं। तो सवाल यह है, आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर इसकी जरूरत क्यों पड़ी। जल्दी से आपको दिखाते हैं आखिर उत्तर प्रदेश में जनसंख्या नीति की जरूरत क्यों आन पड़ी है। देखिए जरा जल्दी से ग्राफिक दिखाएंगे। नई नीति की बजाय उत्तर प्रदेश में जनसंख्या दरअसल लगातार बहुत तेजी से बढ़ रही थी, इसको काबू पाने के लिए यह कोशिश की गई। दो हजार ग्यारह में बीस करोड़ आबादी थी, दो हज़ार ग्यारह में, दो हज़ार इक्कीस में चौबीस करोड़ हो गई, यानी चार करोड़ बढ़ गई है। जरूरी सुविधाओं पर दबाव बढ़ गया था लगातार उत्तर प्रदेश में, कई तरह के संकट खड़े हो गए थे यूपी के सामने। पानी की किल्लत शुरू हो गई थी, उत्तर प्रदेश का हाल जानते हैं। बिजली की खपत बढ़ गई थी कि आखिर बिजली कटौती यूपी में हो रही। रोजगार की समस्या पैदा हो गई थी कि यूपी में इंप्लॉयमेंट नहीं है। गरीबी बढ़ गई थी यूपी में इस जनसंख्या वृद्धि की वजह से। शिक्षा में गिरावट आ रही थी लगातार, प्रदूषण बढ़ गया था यूपी में। तो यह वजह रही दरअसल।